ये हमारा बाजार जैसा खौन चीज पीजा बन कर तयार हैं इसे हमने बिना ओवन और बिना इस्ट के तवे पर ही बनाया है तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं तो सबसे पहले हम पीजा बेस बनाने की तयारी करते हैं एक बाउल के अंदर हम मैदा लेंगे और उसके अंदर हम बेकिंग सोडा एड़ करेंगे अब बेकिंग सोडा की डबल कॉंटिडी में हम बेकिंग पाउडर एड़ करेंगे इसके बाद हम इसमें औरियेनो, ब्लेक पेपर पाउडर, नमक और शुगर एड़ करेंगे इसके बाद हम इसके अंदर दही एड़ करेंगे दही एड़ करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है तही अच्छी तरह मिक्स होने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसको अच्छी तरह से गूल लेंगे और एक सोफ्ट डो बना लेंगे हमारा पीजा बेस के लिए डो बनकर तयार है अब इसको उपर थोड़ा साथ तीन लगाकर और इसको साइड में एक गंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे हमारे डो को रेस्ट करते हुए एक गंटा हो चुका है अब हम अपने तवे के इसाब से जितना बड़ा हमारा तवा होगा उसके इसाब से इसका पीजा बेस बना लेंगे मैं इसको हाथ से ही बना रहा हूँ आप चाहँ तो उसको बेलन की मदद से बेल कर बना सकते है बेस हमारा ओलमेस्ट बनके रेडी है अब हम इसके अंदर फूब की मदद से होल्स करेंगे इससे बेक करते डाइम खूलेगा नहीं तवा पीजा बनाने के लिए आपके पास मोटे तले वाला तवा होना बहुत जरूरी है नहीं तो आपका पीजा जल सकता है इसलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा ये दा इंडूस वली ब्रांड का मल्टी परपस काश तायरन प् इनके प्रोड़क्ट परचेस करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स शेक करें तो चलिए अपने पीजा बेज की तरफ चलते हैं उसके बाद हम इस तवे को ओल से ग्रीज कर लेंगे ग्रीज करने के बाद अपना पीजा बेज तवे के अंदर रख देगे और अच्छी तरह से साइज एड़ेस करने हैं इसका और इसके बाद हम इसको एक साइट से सिर्फ एक मिनिट के लिए लो हीट पर पकाएंगे अब हम पीजा बेज को एक साइट से एक से डेड़ मिनिट के लिए बिल्कुल दीमी आज पर पकाएंगे और यह हमें पीजा बेज पकाते वे एक मिनिट हो चुकी है यह देखिए बहुत अच्छी तरह से एक साइट से पक चुका है तो चलिए अब इसकी टॉपिंग करते हैं पीजा बेस हमारा बन के बिल्कुल रेडी है यह देखिए कितना अच्छा कलर आया है अब हम इसकी टॉपिंग करते हैं सबसे पहले हम इसके उपर पीजा सॉस लगाएंगे सबस्के बादा मिस पें मोजरी लाचीस दाले इस इसके बाद हम इस पर सूइट पॉन से दालेंगे इसके बाद मेरे पास कैप्सिकम है तो मैं यह दो तीन कलर की कैप्सिकम डाल लेता हूं आपके पास जो भी सबजी अवेलिबल हो आप वो डाल सकते हैं कैप्सिकम के बाद हम इसके अंदर और थोड़ा सा मोजरीला चीज डालेंगे और अब यह बिल्गुल रेडी है बैक होने के लिए तो चली हम इसको अपने तवेक अंदर ट्रांसफर करते हैं अब हम तवे को गेस पर रख देंगे और इसको कवर करके पंदरा मिनिट के लिए पकाएंगे पीजा को पकते हुए पंदरा मिन हो चुकी है तो देखिए हमारा पीजा परफेक्टली बनके तयार है तो चीज है वो भी मेल्ट हो चुकी है और जो वेजिज है वो भी अच्छी तरह से पक चुकी है तो चली हम इसको अब डिशाउट कर लेते हैं तो फाइनली यह हमारा तब पर बना हुआ चीज कौन पीजा अब इसको और ये नौसे सीजन करेंगे और इसको कट करके सर्व करेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और इन्लूस वेली के प्रोडक् स्क्रीशन बॉक्स में लिंक है वीडियो वेब साइट पर विजिट करें